गाइस अपने पिछले वीडियोस में हम लोगों ने देखा था कि किस तरह से हम लोग डेटा को सेलेक्ट कर सकते हैं डेटाबेस की मदद से। ऐसा हम लोगों ने किया था सेम ऑलमोस्ट सिमिलर तरीके से। आ, जैसे कि मैं आप लोग को अगर स्क्रिप्ट दिखाऊं अपनी, तो हमारा जो इंसर्ट डेटा की स्क्रिप्ट है वो ये रही। सेलेक्ट डेटा की स्क्रिप्ट ऑलमोस्ट सिमिलर थी, बस हम लोगों ने यहाँ पर जो क्वेरी थी उसके रिजल्ट को थोड़े से डिफरेंट वे में मैनिपुलेट किया था, ठीक है। अब यहाँ पर हम लोग Where क्लॉज के बारे में देखेंगे कि ये Where क्लॉज क्या होता है। तो इसके लिए मैं एक नई फाइल बनाऊंगा और यहाँ पर जो PHP का हमारा ये जो हमारा सिंटैक्स है इसको लगा दूंगा। मेरा XAMPP चालू है बाय the way, और मैं अगर यहाँ पर आप लोगों को दिखाऊं index of C W H P H P, तो ये जो फाइल है वो यहाँ पर आ गई है और मैं इसको खोल लेता हूँ। अभी इस फाइल के अंदर कुछ डाला नहीं है मैंने। तो सबसे पहले तो जो हमारा कनेक्शन है डेटाबेस, डेटाबेस से वो हम बना लेंगे, ठीक है। उप्स, मैंने यहाँ पर अपने डेटाबेस से कनेक्शन बना लिया है। जो डेटाबेस मैं यूज़ कर रहा हूँ उसका नाम है डी बी हैरी और वो कनेक्ट हो चुका है मेरा यहाँ तक। अब मैं यहाँ पर करूँगा क्या, पहले मैंने क्या किया था, मैंने कहा था कि देखो भाई मैं सारे के सारे रिकॉर्ड्स PHP trip में से फेच करना चाहता हूँ, ठीक है। और मैंने उन सारे रिकॉर्ड्स को बाद में नंबर ऑफ रिकॉर्ड्स मैंने प्रिंट किए थे। तो मैं ये स्क्रिप्ट जो है कॉपी करूँगा, इतना पार्ट कॉपी करूँगा स्क्रिप्ट का, सेव करूँगा और एक बार चला के दिखाता हूँ आप लोगों को वापस से। सेव किया मैंने इसको, रिलोड किया और ये देखो ये कह रहा है six records found in the database, क्योंकि यहाँ पर ये छः रिकॉर्ड्स थे। अब मान लो कि मैं सारे बिहार के लोगों को फेच करना चाहता हूँ, जो शुभम बिहार है, मैं एक काम करता हूँ इसको शुभम टू बिहार कर देता हूँ और उसको शुभम थ्री बिहार कर देता हूँ। बाय the way आप डबल क्लिक करके अपडेट कर सकते हो रिकॉर्ड्स को, और जब आप रिकॉर्ड को अपडेट करोगे तो यहाँ पर देखो एक क्वेरी जनरेट होगी, वो अपडेट करने की क्वेरी है, ठीक है। और इसमें भी Where क्लॉज है। तो सबसे पहले हम Where क्लॉज को सेलेक्ट में देख लेते हैं कि हम सेलेक्ट किस तरह करेंगे और Where क्लॉज किस तरह इस्तेमाल करेंगे कुछ सेट ऑफ रोज़ को फ्रॉम टोटल। अब यहाँ पर अगर मैं where dest is equal to Bihar करूँगा तो मुझे एक सबसेट मिलेगा टोटल रिकॉर्ड्स का। और आप लोग देखो यहाँ पर ये मैंने लिखा where S N O is equal to five, उसी तरह मैं where dest is equal to Bihar लिख सकता हूँ। तो मैं आप लोगों को क्वेरी को अपडेट करके दिखाता हूँ। तो ये जो क्वेरी है मेरी, इसको मैं कॉपी करूँगा और मैं यहाँ पर सीक्वल में जाऊँगा और मैं लिखूँगा वेयर, और मैं यहाँ पर लिख दूँगा backticks S N O, sorry not S N O, where dest is equal to, और मैं यहाँ पर लिख दूंगा बिहार, ठीक है। और बिहार का B if I am not wrong मैंने कैपिटल बनाया है, तो यहाँ पर मैं ये करूँगा तो देखो ये जो बिहार डेस्टिनेशन है वो आ गए हैं। तो यहाँ पर मैं क्या करूँगा, इसको कॉपी करूँगा और मैं यहाँ पर इसको फिट कर दूँगा।
जब मैं इसको यहाँ पर फिट करूँगा तो अब मुझे जो चीज़ रिटर्न होगी वो रिटर्न होगी मुझे वही वाले रिकॉर्ड्स जिसमें डेस्ट बिहार है, ठीक है। तो अब देखो यहाँ पर जो काउंट है मेरे रिकॉर्ड्स का वो चेंज हो गया। मैं इसको बंद कर देता हूँ। मेरा ये थर्टी स्क्रिप्ट चल रही है, ट्वेंटी नाइन स्क्रिप्ट जो है वो नहीं चल रही है। मैंने इसको रिफ़्रेश किया तो देखो कह रहा है three records found in the database. और सिमिलरली हम इनको जो है प्रिंट भी कर सकते हैं। और मैं बिल्कुल भी टाइम यहाँ पर वेस्ट आपका नहीं करूँगा। मैं यहाँ पर कहूँगा कि अगर dollar num is greater than zero तो ये वाइल लूप को चला दो। तो मैं ये जो इफ़ है इसको कॉपी कर लूँगा यहाँ पर। और कहाँ गया मेरा नम, इतने रिकॉर्ड्स फाउंड इन डेटाबेस। आप यहाँ पर कंकैटिनेशन ऑपरेटर भी यूज़ कर सकते हो थोड़ा सा इसको और सिंप्लीफाई बनाने के लिए। और मैं यहाँ पर ये जो है इन सब चीज़ों को हटा देता हूँ और यहाँ पर ये सब हटाकर मैं ये var dump भी हटा देता हूँ। और मैं ये मैंने इफ़ चालू किया, ये वाइल चालू किया, यहाँ ख़त्म हुआ, इफ़ को मैंने बंद नहीं किया है, ये मैंने कॉपी नहीं किया था, कोई बात नहीं। सेव किया मैंने अपनी स्क्रिप्ट को, रिलोड किया तो देखो hello Shubham welcome to Bihar, hello Shubham two welcome to Bihar, hello Shubham three welcome to Bihar. अब यहाँ पर इनका जो एस एन ओ है वो यहाँ पर कुछ इस तरह से ये आप देख सकते हो थ्री से स्टार्ट हो रहा है। अब अगर मान लो मैं इसे वन टू थ्री करना चाहता हूँ, क्योंकि जब आप रिकॉर्ड्स को वेयर क्लॉज के हिसाब से फेच करोगे तो उनका जो सीरियल नंबर है वो तो रिटेन रहेगा ना। अब यहाँ पर इसका सीरियल नंबर तो चेंज नहीं होगा, सीरियल नंबर तो प्राइमरी की है, तो सीरियल नंबर जो इनिशियल डेटाबेस में था वही रहने वाला है। तो अगर आप सीरियल नंबर को चेंज कराना चाहते हो तो क्या करो, आप सीरियल नंबर को प्रिंट ना कराने की बजाय आप यहाँ पर एक नंबर नाम का वेरिएबल बना दो और आप उसको प्रिंट कराओ। तो मैं यहाँ पर कहूँगा कि dollar no is equal to one, मैं अगर वन से स्टार्ट करना चाहता हूँ। और मैं यहाँ पर उसको प्रिंट करने के बाद मैं कहूँगा कि भाई dollar no is equal to dollar no plus one, dollar no plus one, और मैं इसको रिलोड करूँगा तो ये देखो वन टू थ्री आ गया है। जूम करके दिखा देता हूँ आप लोगों को, वन टू और थ्री आ गया है, क्योंकि इस बार मैं सीरियल नंबर प्रिंट नहीं कर रहा हूँ, मैं इस बार प्रिंट कर रहा हूँ एक नया वेरिएबल जो कि मैंने बनाया है, जिसको मैंने इनिशियलाइज किया वन से और उसके बाद उसको एक एक करके मैंने इंक्रीमेंट कर दिया। तो ये था हमारा वेयर क्लॉज और इसको हमने यूज़ किया वेयर क्लॉज को फेच करने में, ठीक है। तो मैं एक काम करता हूँ, मैं यहाँ पर लिखता हूँ usage of where clause to fetch data from the database, ठीक है। अब हम लोग देखेंगे कि अगर हम अपडेट करना चाहते हैं डेटा को तो हम वो किस तरह करेंगे, क्योंकि जो वेयर क्लॉज का मेन यूज़ है वो डेटा को अपडेट करने में ही है कि हम डेटा को सेलेक्ट कर लें और एक बार हमने डेटा सेलेक्ट कर लिया तो हम रिकॉर्ड को कर लें अपडेट, ठीक है। तो रिकॉर्ड को अपडेट करने के लिए आप लोगों को क्या करना पड़ेगा, अपडेशन की क्वेरी को रन करना पड़ेगा, यानी कि उस क्वेरी को रन करना पड़ेगा जो कि रिकॉर्ड्स को अपडेट कर दे। लेकिन मैं यहाँ पर करूँगा क्या कि सबसे पहले जाऊँगा अपने P H P my admin में, इसकी मदद लूँगा मैं। मैं P H P my admin से कहूँगा P H P my admin P H P my admin मैं जो हूँ बिल्कुल भी चीज़ें याद नहीं रख पाता हूँ P H P my admin मेरी मदद करो। P H P my admin कहेगा कि एक रिकॉर्ड ज़रा अपडेट करके देखो, मैं क्वेरी जनरेट करके तुमको यहाँ पर दे दूँगी। P H P my admin लड़की है बाय द वे, मैं बता रहा हूँ आपको। यहाँ पर मैं अगर शुभम टू की जगह मैं मान लो लिखता हूँ रोहन, तो देखो इसने कहा कि भाई शुभम को कर दो रोहन, यानी कि सीरियल नंबर फोर जहाँ पर है उसको रोहन कर दो। तो यहाँ पर देखो सीरियल नंबर फोर जहाँ पर है वो रोहन करने की अपडेशन क्वेरी आ गई है। इस क्वेरी को ज़रा, उप्स मैंने गलती से क्लिक कर दिया डेटाबेस पे, इस क्वेरी को ज़रा नज़दीक से एनालाइज करते हैं ये क्या कहना चाहती है क्वेरी। ये क्वेरी कह रही है कि अपडेट कर दो पी एच पी ट्रिप को, और जहाँ पर भी name is equal to sorry serial number is equal to four है उसके नेम को रोहन कर दो, ठीक है। अपडेट पी एच पी ट्रिप यानी कि इस टेबल को अपडेट करो, सेट कर दो name is equal to Rohan जहाँ पर, वेयर मतलब जहाँ पर सीरियल नंबर फोर है। अब मैं P H P trip dot serial number ना भी लिखूँ ना तब भी चलेगा, ठीक है। तो मैं यहाँ पर पी एच पी ट्रिप अगर ना भी लिखूँ तब भी काम मेरा चल जाएगा, ठीक है। तो मैं यहाँ पर इसको ज़रा सा जूम आउट कर लेता हूँ ताकि मुझे बटन वगैरह दिखें। गो पे क्लिक करूँगा और यहाँ पर देखो ज़ीरो रोज़ अफेक्टेड, क्योंकि यहाँ पर set name is equal to Rohan where serial number is equal to four. अगर मैं वापस इसको एडिट इन लाइन करूँ और set name is equal to Rohan two करूँ, अभी मैं इसको रन करूँ तो अब जो है मेरा यहाँ पर एक रो अफेक्ट हो जाएगी। क्यों होगी एक रो अफेक्ट? क्योंकि मैंने रोहन टू को, रोहन को रोहन टू कर दिया। तो ये अपडेट वाली क्वेरी बहुत काम की है, इसको कॉपी करते हैं और इस क्वेरी को हम अब रन करेंगे, ठीक है। तो मैं यहाँ पर लिखूँगा usage of where clause to update data, ठीक है। तो यहाँ पर लिखते हैं dollar SQL is equal to, और यहाँ पर लिख दिया update P H P trip set name is equal to Rohan two where serial number is equal to four, ठीक है। तो ये हो जाएगी हमारी अपडेशन क्वेरी, और मैं रोहन टू को अब कर दूंगा रोहन अपडेटेड, ठीक है। और सिंपली वही करना है, बिल्कुल सब कुछ ऑलमोस्ट सेम ही है, ठीक है। तो यहाँ पर मैं अपनी क्वेरी को एग्जीक्यूट करने के लिए रन करूँगा my S Q I underscore query, ठीक है। और मैं यहाँ पर लिखूंगा result is equal to my S Q I underscore query con और सीक्वल, ठीक है। अब क्या होगा, मैं कहूँगा कि इफ़ रिजल्ट, ठीक है, इफ़ रिजल्ट यानी कि अगर हमारी जो अपडेशन क्वेरी है वो सक्सेसफुल होती है, मैं यहाँ पर लिखूँगा we updated the record successfully, ठीक है। और अगर नहीं कर पाए, और मैं यहाँ पर लिख दूंगा we could not update the record सक्सेसफुली, ठीक है। इसको स्मॉल कर लेता हूँ, सक्सेसफुली क्या है इसको, डी नहीं एस, ठीक है। अभी मैं अगर इसको रन करूँ तो देखो आप लोग ब्राउज में करके दिखाऊँ, ये रोहन टू लिखा हुआ है और अभी मैं जो वेयर क्लॉज है मेरा इसको मैं रिलोड करूँ तो देखो we updated the record successfully, और इसको अभी मैं वापस से रिफ्रेश करूँ तो ये देखो रोहन अपडेटेड हो गया, रोहन टू से पहले रोहन टू था, अब रोहन अपडेटेड हो गया, ठीक है। तो इस तरह से हम लोग जो है इसको रन कर सकते हैं। अब अगर मैं यहाँ पर आप लोगों को एको करके दिखाऊँ रिजल्ट को, ठीक है, और यहाँ पर मान लो रोहन अपडेटेड टू कर दूँ इसको, तो मैं अभी इसको रिफ़्रेश करूँ तो ये रोहन अपडेटेड है, इसको रिफ़्रेश करूँ यहाँ पर तो ये वन मुझे दिखा रहा है। तो अब यहाँ पर देखते हैं कि my S Q L I underscore query updated queries के लिए क्या, अपडेशन क्वेरीज के लिए क्या रिटर्न करती है। अब देखो मैं यहाँ पर क्या करूँगा, मैं कहूँगा where dest is equal to Bihar, मैं कहूँगा नेम इज इक्वल टू ये कर दो, यहाँ पर dest is equal to where dest is equal to Bihar. अब आप देखते जाओ यहाँ पर क्या हो रहा है, यहाँ पर रिजल्ट को प्रिंट किया जा रहा है बाय the way. तो मैं set name is equal to कर दूंगा यहाँ पर फ्रॉम बिहार, ठीक है। और यहाँ पर देखो ये अभी यहाँ पर इनका नेम शुभम रोहन अपडेटेड और शुभम थ्री है, लेकिन मैंने इसको यहाँ पर रिलोड किया तो यहाँ पर देखो मैंने यहाँ पर कुछ गड़बड़ करी है, लगता है मैंने स्क्रिप्ट सेव नहीं करी है। Set name is equal to from Bihar where dest is equal to Bihar, name is equal to from Bihar where dest is equal to Bihar. मैं देख रहा हूँ क्या प्रॉब्लम आ रही है। हाँ देखो फ्रॉम बिहार यहाँ पर ये अपडेट हो गया, ठीक है। तो यहाँ पर माई सीक्वल अंडरस्कोर क्वेरी जो है हमारी अपडेशन रिकॉर्ड्स के लिए नंबर ऑफ रिकॉर्ड्स रिटर्न नहीं करती है। तो एक बहुत बड़ा कन्फ्यूजन हो जाता है कि नंबर ऑफ रिकॉर्ड्स रिटर्न करती है, वो रिटर्न करती है। अगर मैं इसका वायर डंप करूँ, वायर डंप, तो ये ट्रू फॉल्स रिटर्न करती है बेसिकली, मैं आपको बता रहा हूँ। मैं इसको रिफ्रेश करूँ तो देखो बूल ट्रू इसने रिटर्न किया। तो अगर ये अपडेशन सक्सेसफुल हुआ तो ये ट्रू रिटर्न करेगी, वरना ये फॉल्स रिटर्न करेगी। तो माई सीक्वल अंडरस्कोर क्वेरी का जो रिटर्न रिजल्ट है यहाँ पर वो चेक करके आप लोग क्या आपका रिकॉर्ड अपडेट हुआ या नहीं हो पाया ये चेक कर सकते हो। सो I hope कि ये चीज़ आप लोगों को जो है बहुत ज़्यादा क्लियर हो गई होगी इस पॉइंट पर, ठीक है। सो, यहाँ पर हम लोगों ने देखा किस तरह से हम लोग अपडेट कर सकते हैं रिकॉर्ड्स को। अब आप मल्टीपल रिकॉर्ड्स भी अपडेट कर सकते हैं और अपने वेयर क्लॉजेस को क्वेरी रन करने से पहले बहुत ध्यान से जांच लें, क्योंकि अगर आपने क्वेरी कोई गलत रन कर दी तो आपके बहुत सारे रिकॉर्ड्स अपडेट हो जाएंगे और आपका नुकसान हो सकता है। अब एक बहुत ही बड़ा सवाल, एक बहुत ही इसका छोटा सा आंसर है लेकिन एक बड़ा सवाल है कि नंबर ऑफ़ रिकॉर्ड्स को कैसे अपडेट करें। अब आपको कह रही भाई आपने बोला कि ये बूल ट्रू रिटर्न कर रहा है, ये नंबर ऑफ़ रिकॉर्ड्स क्यों नहीं रिटर्न कर देता हमको, ताकि हमें पता चल जाए कितने रिकॉर्ड्स अपडेट हुए। तो अगर आप लोग नंबर ऑफ़ अफेक्टेड रोज़ को प्रिंट करना चाहते हो तो उसके लिए एक दूसरा फंक्शन है जो कि आप यूज़ कर सकते हो, और वो है मेरा मैं आप लोगों को यहाँ पर उसको सीधे प्रिंट करके दिखाता हूँ नंबर ऑफ अफेक्टेड रोज़ को। तो मैं यहाँ पर लिखूँगा नंबर ऑफ अफेक्टेड रोज़ और कोलन करके और यहाँ पर ए एफ एफ लिख दूँगा, और जो मेरा डॉलर ए एफ एफ होने वाला है वो होने वाला है my S Q L I underscore affected underscore rows, और यहाँ पर डॉलर कौन ये लेगा, कनेक्शन ऑब्जेक्ट लेगा, और ये मुझे बताएगा कि मेरा इस क्वेरी को रन करने के बाद कितनी रोज़ अफेक्ट हुई। तो अगर मैं जानना चाहता हूँ कि मेरी कितनी रोज़ अफेक्ट हुई तो मैं इस फंक्शन को रन कर सकता हूँ और ये मुझे यहाँ पर बता देगा कितनी रोज़ अफेक्ट हुई। तो यहाँ पर ज़रा बी आर लगा लेता हूँ ताकि ये वार डम के बाद ही नीचे आए। तो ये कह रहा है number of affected rows zero, we updated the record successfully. तो ये कह रहा है कि भाई फ्रॉम बिहार तो ऑलरेडी था। अगर मैं यहाँ पर इसको फ्रॉम बिहार से चेंज करके कुछ और कर दूँ, ठीक है, अब इसको रन करूँ तो यहाँ पर देखो नंबर ऑफ अफेक्टेड रोज थ्री है, क्योंकि इसने फ्रॉम बिहार से from Bihar sorry from Bihar D F और ये जो मैंने किया था इससे अभी फ्रॉम बिहार कर दिया। अभी इसको रिलोड करूँगा तो ये फ्रॉम बिहार कर दिया, तो इसने तीन रोज़ को अफेक्ट किया। तो नंबर ऑफ रोज़ अफेक्टेड यहाँ पर आपको ऐसे दिखाई दे सकती हैं, ठीक है। तो यहाँ पर मैं बी आर लगा दूंगा फिर से, और अभी हम एच टी एम एल लिख नहीं रहे हैं, अभी हम सिर्फ कॉन्सेप्ट्स को सीख रहे हैं पी एच पी के। तो आप लोग ये मत सोचना कि मैं यहाँ पर डिज़ाइनिंग क्यों नहीं कर रहा हूँ अच्छे से। डिज़ाइनिंग के लिए हम करेंगे काम आगे, लेकिन अभी हम यहाँ पर कोर कॉन्सेप्ट्स को समझ रहे हैं और सिर्फ प्लेन टेक्स्ट को प्रिंट कर रहे हैं कॉन्सेप्ट्स को समझते हुए। तो ये सारे जो फंक्शंस हैं इनके रेफरेंस आपको पी एच पी के मैनुअल में मिल जाएंगे। आप लोग इनका या तो नोट लेने, सबसे अच्छा तरीका तो यही होता है आप अपने नोट्स बना लें और अपने नोट्स बना के एक छोटी सी बुकलेट या गूगल डॉक्स, ताकि आप लोग कभी घूमे ना। अगर आप लिखना पसंद करते हैं तो मैं रिकमेंड करूँगा आप हाथ से लिखें, लेकिन उनकी फ़ोटोज़ लेकर, उनकी पिक्चर्स लेकर आप इंटरनेट पर कहीं ना कहीं अपलोड कर दें अपनी गूगल ड्राइव पर, या फिर अगर आप माइक्रोसॉफ्ट का वन ड्राइव यूज़ करते हैं तो वहाँ पर, या फिर अपने date as a part of your data email कर लें अपने आप को, जो भी आप मैनेज करने के लिए यूज़ करते हैं वो आप लोग करें। अपना डिजिटली इन्फॉर्मेशन को ज़रूर रखें ताकि दस बीस पच्चीस साल के बाद भी अगर आप चाहें तो आपको मिल जाए। इससे क्या होगा कि आप लोग का जो डेटा है वो संभाल के आप रख पाएंगे इंटरनेट पर। सो आई होप कि ये आप लोग को समझ में आ रहा होगा जो जो मैं आप लोग को बता रहा हूँ इन वीडियोस में। तो हमारे PHP tutorials की playlist अगर आप लोगों ने अभी तक एक्सेस नहीं करी है तो आप लोग इसको ज़रूर एक्सेस करना। ऊपर यहाँ पर स्टार पर क्लिक करके बुकमार्क कर लेना इस playlist को, और नीचे यहाँ क्लिक करके सेव कर लेना ताकि ये playlist आपकी अपनी हो जाए और आप लोग जो है स्टेप बाय स्टेप PHP को सीख पाएँ। सो अभी के लिए गाइज इस वीडियो में इतना ही। आई होप कि आप लोगों को ये जो वीडियो है वो पसंद आ रहा होगा और आप लोग जो है इसको एंजॉय कर रहे होंगे। मुझे कमेंट में बताएं कोर्स कैसा जा रहा है और वीडियो को लाइक ज़रूर कर दिया करो, उससे पता चलता है कि ये वीडियो अच्छा है। नीचे कमेंट में अगर आप लिखोगे दिस इज़ हेल्पफुल तो लोगों को पता चलेगा कि this video is actually helpful. तो प्लीज़ इतना आप कर दिया करो, I will be very grateful. अभी के लिए इस वीडियो में इतना ही guys. Thank you so much guys for watching this video and I will see you next time.